Hello friends, welcome to my study channel CareerAnnex. मैं सुबोध कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम लोग देखेंगे Edu Teria का करंट अफेयर्स के बुक का सेशन सेवन को, और ये प्रैक्टिस Set-7 रहेगा। अगर आपको सेशन पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक मेरा टेलीग्राम पे चैनल है, ग्रुप है, वो है CareerAnnex, से जाके आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है कि समुद्री सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और अल्जीरिया के मध्य आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत के किस जहाज ने भाग लिया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number D, INS Tabar, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाई ब्रेक या योग ब्रेक मोबाइल ऐप हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध सफ़ेद प्याज और खा वाडा कोलम चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र को, ठीक है। यानी कि महाराष्ट्र सरकार के प्रसिद्ध सफ़ेद प्याज और वाडा कोलम चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि IUCN world conservation Congress 2020 का आयोजन 30 से 11 सितंबर 2021 के मध्य किस देश में किया जाएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फ्रांस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ दक्षिण चीन सागर में आयोजित नौसैनिक अभ्यास सिम्बैक्स का अट्ठाईसवां संस्करण किया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिंगापुर में, ठीक है। यानी कि भारत ने सिंगापुर के साथ दक्षिण चीन सागर में आयोजित नौसैनिक अभ्यास सिम्बैक्स अट्ठाईस का अट्ठाईसवां संस्करण पूरा किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में सुमेलित नहीं है, इसको चूज करना है, ठीक है। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सुमित अंतिल, ये हाई जंप से संबंधित नहीं है। बाकी जो है भाविना पटेल, ये टेबल टेनिस से संबंधित है, और देवेंद्र झाझारिया ये जेवलिन थ्रो से, और प्रमोद भगत ये है बैडमिंटन से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि फिनलैंड में लैंगिक समानता जागरूकता बढ़ाने के लिए गर्ल्स टेक ओवर कार्यक्रम के दौरान एक दिन के लिए किसने प्रधानमंत्री का पद संभाला? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एवा मुर्तो। ठीक है, यानी कि फिनलैंड में लैंगिक समानता जागरूकता बढ़ाने के लिए गर्ल्स टेक ओवर कार्यक्रम के दौरान एक दिन के लिए एवा मुर्तो को प्रधानमंत्री पद संभाल संभाल ली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन कथन सत्य है, इसको हमको चूज करना है इसमें से। ठीक है, तो कथन फर्स्ट में दिया है लवलीना बोरगोहेन को असम सरकार के द्वारा समग्र शिक्षा अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। ठीक है, सेकंड कथन है अवनी लेखरा को राजस्थान सरकार की बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ परियोजना के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दोनों कथन यहाँ पे सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस यूनिवर्सिटी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number A, Oxford university को। ठीक है, यानी कि टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में किस हाल ही में विकसित भारत के पहले quantum quantum computer simulator toolkit का नाम क्या नाम है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि क्यूसिम। इनके हाल ही में विकसित भारत के पहले क्वांटम कंप्यूटर सिम्युलेटर टूलकिट का जो नाम है वह है क्यूसिम। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में इंजीनियर इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड को सॉरी इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C, Vartika Shukla. ठीक है, यानी कि इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष वर्तिका शुक्ला बनी है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कोविड नाइन्टीन टीके की खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने हेतु बांग्लादेश के किस वैज्ञानिक को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फिरदौसी कादरी को। ठीक है, यानी कि कोविड नाइन्टीन टीके की खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने हेतु बांग्लादेश के फिरदौसी कादरी को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया।
चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 8 मई 2021 को वर्चुअल रूप से आयोजित भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पुर्तगाल। ठीक है, यानी कि वर्चुअल रूप से आयोजित भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक की मेजबानी पुर्तगाल देश के द्वारा की गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला राज्य, भारत का पहला राज्य जिसने real time digital flood reporting and information management system F R I M S का शुभारंभ किया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी असम। ठीक है, यानी कि भारत का वो पहला असम राज्य है जिसने real times digital flood reporting and information management system F R I M S का शुभारंभ किया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि बंगाल की खाड़ी में आयोजित ला पेरोज नौसैनिक अभ्यास का नेतृत्व किस देश ने किया जिसमें क्वाड देशों ने भी भाग लिया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फ्रांस। ठीक है, यानी कि बंगाल की खाड़ी में आयोजित ला पेरोज नौसैनिक अभ्यास का नेतृत्व फ्रांस ने किया जिसने क्वाड देशों ने भी भाग लिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि भारत का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में। ठीक है, यानी कि भारत का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट ये राजस्थान में स्थापित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 22 मार्च 2021 को जल दिवस के अवसर पर केंद्र सरकार द्वारा किस अभियान की शुरुआत की गई? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B catch the rain, यानी कि जल दिवस के अवसर पर केंद्र सरकार द्वारा कैच the rain अभियान का शुरुआत की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विश्व भर में 4 फरवरी को मनाए गए विश्व कैंसर दिवस 2021 का थीम क्या था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C I am and I will, यानी कि जो कैंसर दिवस का थीम क्या था 2021 का, तो ये था theme I am and I will, मैं हूं और मैं रहूंगा, इसका हिंदी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रकाशित पुस्तक the little book of encouragement के लेखक कौन है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C Dalai Lama. ठीक है, यानी कि the little book of encouragement किसके लेखक हैं? तो दलाई लामा इसके लेखक हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि देश का पहला वन चिकित्सा केंद्र किस राज्य में खोला गया? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि उत्तराखंड में। देश का पहला वन चिकित्सा केंद्र किस राज्य में खोला गया? तो उत्तराखंड में। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि फरवरी 2021 में भारत सरकार ने किस खाड़ी देश के साथ अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बहरीन। यानी कि भारत ने बहरीन के साथ, खाड़ी देश के साथ अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि निम्न में से कौन पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एआई का पहला हवाई अड्डा बन गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पुडुचेरी हवाई अड्डा। ठीक है, यानी कि पुडुचेरी जो हवाई अड्डा है वो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित भारतीय विमान प्राधिकरण का पहला हवाई अड्डा बन चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि उत्तराखंड में ग्लेशियर टूटने से 520 मेगावाट की तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना क्षतिग्रस्त हो गई, यह किस नदी पर निर्मित था, इसको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धौली गंगा पर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मार्च 2021 में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक सौ इक्कीसवां। ठीक है, यानी कि जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को एक सौ इक्कीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सर्वाधिक सुरक्षित सड़कें किस देश की है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नॉर्वे की। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनवरी 2021 में भारत सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना, इसके संबंध में कौन कथन सत्य है, इसको बताना है। तो भारत दो वर्ष के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया, ये तो सही है। नेक्स्ट है कि भारत आठवीं बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना, ये भी सही है। नेक्स्ट है कि भारत के साथ चार अन्य देश नॉर्वे, मैक्सिको, आयरलैंड और केन्या भी अस्थायी सदस्य बना, ये भी सही है, यानी कि तीनों सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि नए वर्ष के अवसर पर नए वर्ष के अवसर पर किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने राष्ट्रगान के शब्द में बदलाव करने की घोषणा की है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑस्ट्रेलिया। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Mithali Raj. ठीक है, यानी कि जो मिताली राज है वो पहली भारतीय महिला खिलाड़ी है जिसने दस हज़ार रन बनाई है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने किस राज्य सरकार ने वर्ष 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B Arunachal Pradesh. ठीक है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश जो राज्य है वर्ष 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि मार्च 2021 में किस राज्य के तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरुआत की गई है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश में। ठीक है, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य में तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस कंपनी ने दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज का उड़ान परीक्षण पूरा किया? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि स्ट्रेटो लॉन्च। ठीक है, यानी कि जो स्ट्रेटो लॉन्च कंपनी है वो दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज का उड़ान परीक्षण पूरा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवंबर 2021 में जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन भारत के किस शहर में किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भुवनेश्वर में। ठीक है, यानी कि जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन भारत के भुवनेश्वर शहर में किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि All England Open badminton championship का खिताब किस महिला खिलाड़ी ने जीता? इसका जो सही आंसर होगा option number A Nozomi Okuhara. ठीक है, यानी कि All India Open badminton championship का खिताब नोजोमी ओकुहारा महिला खिलाड़ी ने जीता है। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है, यानी कि अभी केंद्रीय पर्यावरण और वन जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर है, ने किस केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लक्षद्वीप में। ठीक है, यानी कि अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? लक्षद्वीप में, और किसके द्वारा किया गया? तो प्रकाश जावड़ेकर जी के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद शहर का नाम क्या रखा? ठीक है, चलिए देखते हैं इसको।
होशंगाबाद का परिवर्तित नाम यहाँ पर क्या हो गया है? तो इसका सही जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नर्मदापुरम, ठीक है। यानी कि होशंगाबाद का न्यू नाम क्या हो गया है? नर्मदापुरम। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में किस मंत्रा सॉरी हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद एवं पेरिस जलवायु समझौते में पुनः शामिल होने का निर्णय लिया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अमेरिका, ठीक है। यानी कि अमेरिका देश ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद एवं पेरिस जलवायु समझौते में पुनः शामिल होने का निर्णय फिर से लिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस देश ने दुनिया के सबसे सॉरी दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप निर्माण करने की घोषणा की है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी डेनमार्क, ठीक है। यानी कि डेनमार्क जो देश है वो दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन के कारण वर्ष 2020 में रोस्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि विश्व पर्यटन संगठन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय मूल के व्यक्ति ने नासा द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया, ठीक है। यानी कि हाल ही में किस भारतीय मूल के व्यक्ति को नासा का द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भव्या लाल को, ठीक है। यानी कि भव्या लाल को भार, भारतीय मूल के व्यक्ति को नासा द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने कजाकिस्तान के बैकानूर से अपना प्रथम आर्कटिक निगरानी उपग्रह आर्कटिक एम को लॉन्च किया? इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रूस, ठीक है। यानी कि कजाकिस्तान रूस जो है कजाकिस्तान के बैकानूर से अपना प्रथम आर्कटिक निगरानी उपग्रह आर्कटिका एम को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश ने वर्ष 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दक्षिण कोरिया, ठीक है। यानी कि जो दक्षिण कोरिया देश है वो 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस भारतीय कंपनी ने अमेरिका की ऑक्सिलो कार्बन वेंचर से कार्बन न्यूट्रल ऑयल की विश्व की पहली खेप प्राप्त की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Reliance Industry Limited, ठीक है। यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है वो किस भारतीय सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है कि किस भारतीय कंपनी ने अमेरिका को ऑक्सिलो कार्बन वेंचर से कार्बन न्यूट्रल ऑयल के विश्व की पहली खेप प्राप्त की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में विष्णु नारायण नंबूदरी का निधन हो गया, वे किस भाषा की कवि एवं शिक्षाविद थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मलयालम के। ठीक है, यानी कि जो विष्णु नारायण नंबूदरी थे वो किस भाषा के कवि एवं शिक्षाविद थे? तो मलयालम के। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निमोनिया के कारण बढ़ते मृत्यु दर को कम करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार के द्वारा science S A S double A N S अभियान की शुरू की गई है, सॉरी शुरुआत की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश के द्वारा। ठीक है, यानी कि निमोनिया के कारण बढ़ते मृत्यु दर को कम करने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश जो सरकार है वो साइंस अभियान की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में हाल ही में प्रारंभ की गई योजना मिशन इंद्रधनुष थ्री का संबंध, तो इंद्रधनुष थ्री का शुरुआत ये किस ये किससे विस्तार किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा टीकाकरण के विस्तार से। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस देश ने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फ्रांस। ठीक है, यानी कि वो फ्रांस देश है जो जिसने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि Steel Authority of India Limited SAIL ने किस राज्य में पहले गैस से इथेनॉल संयंत्र लगाने की घोषणा की है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। ठीक है, यानी कि महाराष्ट्र सरकार के द्वारा हाल ही Steel Authority of India Limited SAIL ने महाराष्ट्र सरकार में पहले गैस इथेनॉल संयंत्र लगाने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रारंभ की गई वैश्विक परियोजना ग्लोलीटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट कहाँ का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी समुद्र में फैले प्लास्टिक कचरे का निपटारा करना। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बीमा के क्षेत्र में प्रत्येक विदेशी निवेश की सीमा उनचास परसेंट से बढ़ाकर कितना किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौहत्तर परसेंट। ठीक है, यानी कि बीमा के क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा को उनचास परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया गया? चौहत्तर परसेंट कर दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि 2020-21 के आर्थिक सर्वेक्षण का थीम क्या था? इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, saving lives and livelihood. ठीक है, यानी कि 2020-21 के आर्थिक सर्वेक्षण का थीम क्या था? तो सेविंग लाइफ्स एंड लाइवलीहुड। तो दोस्तों आज के सेशन में बस इतना ही। अगर आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। All the best.